तीन साल पहले मैंने सुपारी पाक बनाया था, औषधि सुपारी पाक। आज हम बनाएंगे सुपारी के लड्डू जो बनाने में बहुत आसान है। नमस्कार मित्रों, सो Sweet Kitchen में आपका हार्दिक स्वागत है, जहां हम बनाते हैं पारंपरिक व्यंजन बिल्कुल पारंपरिक पद्धति से। सुपारी पाक के बजाय सुपारी के लड्डू बनाना बहुत आसान है और फ़ायदा दोनों का बिल्कुल एक जैसा ही है, तो इसलिए आज हम सुपारी के लड्डू बनाएंगे। उसके लिए ये ऐसी लाल चिकनी सुपारी लगेगी जो आपको किसी भी आयुर्वेदिक दुकान या किराना की दुकान पे बड़ी आसानी से मिल जाएगी। बाकी सारी सामग्री की जानकारी आपको वीडियो में साथ-साथ देती रहूँगी। तो मैंने यहाँ 50 ग्राम जितनी सुपारी ली है, चिकनी लाल सुपारी। इसे पहले थोड़ा सा कूट लेंगे, उसके बाद इसका मिक्सर में पाउडर करेंगे। डायरेक्ट अगर मिक्सर में डाला तो मिक्सर के ब्लेड ख़राब हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा कूट लिया और इसका पाउडर हमें तैयार करना है। पाउडर इसका एकदम महीन होना चाहिए, इसलिए इस तरह से पीसने के बाद एक बार मैं इसे छलनी से छान रही हूँ। आटे की छलनी जो है उससे छान रही हूँ। और ऊपर जो ये जो दाने आएंगे उसे आप मुखवास में काम में ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब कुछ लोग कहेंगे कि सुपारी खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। जो गुटके में जो सुपारी काम में लेते हैं उसमें सुपारी की वजह से कैंसर नहीं होता है, दूसरी जो उसमें चीज़ें उसकी वजह से होता है। तो ये पाउडर तैयार हो गया सुपारी का। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है 100 ग्राम जितने बादाम। बादाम का भी मिक्सर में पाउडर कर लूँगी। कढ़ाई में मैंने यहाँ पे घी ले लिया है, तो टोटल हमें 250 ग्राम जितना घी लगेगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके जैसे ज़रूरत वैसे डालते जाएंगे। एक बार में मैंने 2 चम्मच लिया है और 200 ग्राम जितना मैंने यहाँ पे सिंगाड़े का आटा लिया है। आप चाहें तो गेहूं का आटा या लाल गेहूं का आटा, बेजड़ का आटा, कुछ भी ले सकते हैं, कोई भी आटा यहाँ पे काम में ले सकते हैं। सिंगाड़े का आटा बहुत पौष्टिक होता है, इसलिए वो लिया है मैंने। सिंगाड़े का आटा भूनने लगा है तो मुझे घी की यहाँ ज़रूरत लग रही है। घी पिघला के रख लिया था मैंने, तो इसमें थोड़ा घी और डाल दिया है। तो ढाई दो सौ से ढाई सौ ग्राम जितना घी आप गर्म करके रखें, पास में पिघला के रखें और ज़रूरत के हिसाब से डालें। अब आगे और हमें घी नहीं लगेगा क्योंकि इसमें बहुत ही कम सामग्री में ये लड्डू बनने वाले हैं। अच्छे से सिंगाड़े के आटे को भूनना है, बहुत जल्दी भून जाता है, इसे समय नहीं लगता। गेहूं के आटे को थोड़ा सा समय लगता है भूनने में। आटा अच्छी तरह से भूनते ही इसमें 50 ग्राम जितना धावड़ा गोंद का पाउडर थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ और इस तरह डालने से गोंद का स्वाद और पौष्टिकता दोनों बने रहते हैं, इसलिए मैं इसी तरह से डालती हूँ। आप चाहें तो घी में गोंद का फूला करके, घी में गोंद फुला कर फिर उसका पाउडर करके भी डाल सकते हैं, पर मैं सजेस्ट करूँगी इसी तरह डालें तो उसका स्वाद और पौष्टिकता दोनों बने रहेंगे। अब ये तैयार होते ही इसमें डाल दिया है सुपारी का पाउडर। गैस की आंच बिल्कुल इस वक्त मंद रखनी है। थोड़ा सा सुपारी के पाउडर को भी भून लेंगे और उसके बाद इसमें डाला है मैंने 100 ग्राम जितना सूखे नारियल का गोला कद्दूकस करके लिया था वो। तो आप चाहें तो नारियल को, सूखे नारियल को मिक्सर में पाउडर करके भी डाल सकते हैं, पर मैं कहूँगी इस तरह डालेंगे तो जब मुंह में आता है तो अच्छा लगता है। अब इसमें डाल रही हूँ 50 ग्राम जितनी किशमिश। किशमिश इसलिए कि किसी किसी को सुपारी का स्वाद अगर पसंद नहीं आए तो किशमिश बीच में मुंह में आएगी तो अच्छा लगता है।
अब इसमें डाल दिया है मैंने बादाम का पाउडर जो करके रखा था। बस अब थोड़ी देर अच्छे से इसे भून लेना है और हमारा मसाला इसका तैयार हो गया है। बहुत ही पौष्टिक ये लड्डू हैं, आगे आपको बताऊंगी इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं, कौन-कौन इन लड्डुओं को खा सकता है। हमारे मारवाड़ में तो बनाते ही हैं डिलीवरी के बाद ये लड्डू। अब इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिया है मैंने। अब इस मिश्रण को ठंडा करना है। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब मैं इसमें डालूंगी देशी बूरा। तो आप यहाँ पे देशी बूरा की जगह देशी खांड, पाउडर शुगर कुछ भी ले सकते हैं। ये मैंने ली है 200 ग्राम जितनी, आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा मीठा कर सकते हैं। तो इन लड्डुओं का फ़ायदा क्या है उस पर बात कर लेते हैं। हमारे मारवाड़ में डिलीवरी के बाद सौंठ के लड्डू जब खिला के हो जाते हैं जच्चा को, तो उसके बाद ये सुपारी के लड्डू और गोंदगिरी के लड्डू खिलाए जाते हैं। सुपारी के लड्डू खिलाने से सफ़ेद पानी की शिकायत हो तो वो ख़त्म हो जाती है। फिर अगर रक्त स्राव ज़्यादा हो रहा हो तो वो बंद हो जाता है, क्योंकि सुपारी स्तंभन का काम करती है। इसलिए जिन भी महिलाओं को सफ़ेद पानी की शिकायत है या मासिक धर्म में रक्त स्राव ज़्यादा होता है वो ये लड्डू खा सकती हैं, कभी भी खा सकते हैं बना के। जिन पुरुषों को धातु क्षय की शिकायत है वो भी इसे खा सकते हैं। बच्चों को नहीं देना है, पंद्रह साल से ऊपर की बच्चियां जिन्हें मासिक धर्म शुरू हो गया है और कुछ अगर ऐसी शिकायत है तो उन्हें आप दे सकते हैं। तो ये देखिए इस आकार के मैंने इसके लड्डू बांध लिए हैं। आपको जिस आकार के बनाने हैं उस आकार के बनाएं। मैं कहूँगी थोड़े से बड़े बनाएं और आठ से दस दिन में खा के ख़त्म कर लें, इस तरह से करें। थोड़ा सा शुरू में लग सकता है किसी को सुपारी का स्वाद अलग लग रहा है, लेकिन ये बहुत पौष्टिक है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। जिन महिलाओं को सफ़ेद पानी की शिकायत के कारण कमर दर्द भी रहती है उन्हें भी ये लड्डू ज़रूर बनाकर खाने चाहिए। आप ये एक लड्डू खाएं और इसके साथ एक कप या एक गिलास जितना दूध पिएं, ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। लेकिन बता दूं आपको, ये सिर्फ एक घरेलू नुस्खा है। अगर आपको बहुत ज़्यादा शिकायत है किसी चीज़ की तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। आज का ये रेसिपी वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और सबसे बड़ी बात, खाते रहिए। धन्यवाद।